नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में खबरों का रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले आज का पॉजिटिव थॉट। जब तक आप जीत नहीं जाते तब तक किसी को आपकी कहानी में इंटरेस्ट नहीं होगा, तो पहले दुनिया को जीत के दिखाओ। तो चलिए इसी पॉजिटिव थॉट के साथ खबरों की शुरुआत कर लेते हैं। कोरोना संक्रमण की रफ्तार कम होने के बाद आज से मध्य प्रदेश में कई गतिविधियों को खोल दिया जाएगा। अनलॉक को लेकर मध्य प्रदेश सरकार की ओर से दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। सरकार की ओर से जारी गाइडलाइंस के मुताबिक सभी प्रकार के उद्योग और औद्योगिक गतिविधियां खोल दी जाएंगी। वहीं उद्योगों में भेजे जाने वाले कच्चे माल और तैयार माल को लाने ले जाने की छूट भी दी गई है। इसके अलावा अस्पताल, nursing home, clinic, medical insurance companies, अन्य स्वास्थ्य और चिकित्सा सेवाएं, पशु चिकित्सा अस्पताल को भी पहले की तरह छूट दी गई है। वहीं केमिस्ट, सार्वजनिक वितरण प्रणाली की राशन दुकानें, किराना दुकानें, फल और सब्जियां, डेयरी और दुग्ध केंद्र, पशु आहार की दुकानें खुली रहेंगी। दिल्ली एनसीआर में मौसम में अचानक करवट ली है। गर्मी का प्रकोप झेल रहे दिल्ली वासियों को आज राहत देखने को मिल रही है। दिल्ली एनसीआर में सोमवार की रात से लेकर मंगलवार की सुबह तक तेज हवाएं चलती रहीं और इस दौरान रुक रुक कर बारिश भी देखने को मिली। तेज हवाओं के वजह से आसमान में धूल उड़ने लगी तो वहीं बारिश ने दिल्ली वासियों को गर्मी से राहत दिलवाई है। सेंट्रल दिल्ली के दीनदयाल उपाध्याय मार्ग के कांग्रेस ऑफिस के पास, नई दिल्ली के मंडी हाउस इलाके में और अकबर रोड के अलावा उत्तरी और पूर्वी दिल्ली के इलाकों में पेड़ गिरने की खबर भी सामने आई है। हालांकि रुक रुक कर कई घंटों तक हुई बारिश की वजह से मौसम सुहाना हो गया है। बारिश की वजह से तापमान में तो गिरावट दर्ज ही हुई है, साथ ही उमस भरी गर्मी से भी लोगों को राहत मिली है। दिल्ली में मौसम को लेकर विभाग की जारी पुनः अनुमान के अनुसार राजधानी के दो से तीन जून को आसमान में बादल छाए रहेंगे और बूंदाबांदी भी देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग ने बताया कि अगले दो तीन दिनों में बारिश के असर के बावजूद दिल्ली में तापमान करीब अड़तीस डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहेगा। सीबीएसई और सीआईएसई की बारहवीं की परीक्षा को लेकर एक जून यानी कि आज बड़ा ऐलान किया जा सकता है। दरअसल केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक आज बारहवीं की परीक्षा की तारीख और फॉर्मेट की घोषणा कर सकते हैं। कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। गौरतलब है कि केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में तेईस मई को हाई लेवल मीटिंग का आयोजन किया गया था। इस मीटिंग में निशंक ने के अलावा राज्यों के शिक्षा मंत्रियों और शिक्षा मंत्रालय से जुड़े अन्य अधिकारियों ने भाग लिया था। बैठक के बाद रमेश पोखरियाल ने अपने वीडियो संदेश में कहा था कि बारहवीं की परीक्षा को लेकर एक जून को फैसला किया जाएगा। वहीं राज्यों ने भी बारहवीं की परीक्षा को लेकर अपने सुझाव केंद्र को भेज दिया है। कई राज्य सीबीएसई द्वारा दिए गए ऑप्शन मल्टीपल प्रश्नों वाली परीक्षा के पक्ष में है। वहीं कुछ राज्यों ने परीक्षा से पहले स्टूडेंट्स और शिक्षकों के वैक्सीनेशन कराए जाने पर जोर दिया है। अमेरिकी टेक कंपनी गूगल ने जीमेल यूजर्स के लिए एक बड़ा बदलाव किया है। दरअसल भारत में अब कंपनी ने गूगल वन सर्विस लॉन्च कर दिया है। कंपनी का मकसद इससे ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाना है। कल से आपको भी पैसे देने पड़ सकते हैं। यानी कि गूगल अपने वादे के मुताबिक हर जीमेल यानी गूगल अकाउंट होल्डर को फ्री गूगल फोटोज स्पेस देता था। हर महीने हर महीने एक्सप्रेस क्वालिटी या high quality unlimited photos Google photos app पर अपलोड कर सकते थे। आज से पैसे, इन सभी चीज़ों के लिए पैसे लगेंगे। अब एक्सप्रेस क्वालिटी, हाई क्वालिटी और ओरिजिनल क्वालिटी पर हर किसी के लिए पैसा लगेगा। पंद्रह जीबी आपको मिलेंगे, इसमें से आप जीमेल, गूगल ड्राइव और गूगल फोटोज यूज़ करेंगे। जैसे ही पंद्रह जीबी खत्म हुआ तो आप ईमेल सेंड या ईमेल रिसीव नहीं कर पाएंगे। इसके लिए दो ऑप्शंस हैं, या तो अपना डेटा डिलीट कीजिए या फिर गूगल से स्पेस खरीदिए। श्री राजपूत करनी सेना ने राजपूत शासक पृथ्वीराज चौहान पर बन रही फिल्म पृथ्वीराज के शीर्षक पर आपत्ति जताई है। संगठन का कहना है कि फिल्म महान राजपूत राजा पर आधारित है, लेकिन फिल्म का शीर्षक इस तथ्य को नहीं दर्शाता है और ये सिर्फ पृथ्वीराज है जो अंतिम हिंदू शासक का अपमान है। श्री राजपूत करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष महिपाल मकराना ने सोमवार को कहा कि फिल्म निर्माता ने महान अंतिम हिंदू शासक और राजपूत राजा पृथ्वीराज चौहान पर फिल्म बनाई है। फिल्म का नाम केवल पृथ्वीराज कैसे रखा जा सकता है? शीर्षक में पूरा नाम होना चाहिए। Good Morning India में खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन जाते जाते एक बार फिर आपको एक पॉजिटिव नोट के साथ छोड़े जाते हैं। कई जीत बाकी हैं, कई हार बाकी हैं, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चले हैं नई मंजिल के लिए, ये तो एक प्रश्न था, अभी तो पूरी किताब बाकी है। तो इसी पॉजिटिविटी के साथ आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.